नमस्कार बच्चों, आइए इस वीडियो में हम DC shunt motor का सर्किट डायग्राम और साथ साथ मैथमेटिकल मॉडलिंग यानी एनालिसिस भी करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ हमने इस DC shunt motor का सर्किट डायग्राम बनाया है। शंट मोटर का मतलब होता है जिसमें फील्ड वाइंडिंग आर्मेचर के पैरेलल में कनेक्टेड है। तो यहाँ फील्ड वाइंडिंग को मैंने आर्मेचर के पैरेलल में कनेक्टेड किया और मैंने इसके टर्मिनल्स दे दिए Z double Z। बच्चों ये शंट फील्ड है, इसीलिए मैं यहाँ पे मेंशन कर सकता हूँ कि that is shunt field winding. Shunt field winding में जो रेसिस्टेंस होगा जरूरत नहीं है मेंशन करने की, पर आप लिखना चाहें तो RF लिख सकते हैं। और इस वाइंडिंग में जो करंट आएगा that is called ISH, यानी शंट फील्ड करंट। आर्मेचर में सप्लाई से यानी जो हमने टर्मिनल वोल्टेज दिया, इलेक्ट्रिकल वोल्टेज दिया, उससे जो मुझे वोल्ट करंट मिला that is IL। IL current यहाँ दो पैरेलल पाथ में डिवाइड होगा। पहला करंट होगा that is called armature current, यानी जिसको मैंने IA से रिप्रेजेंट किया, और दूसरा shunt field current means ISH। Armature के भी दो टर्मिनल होंगे बच्चों, A double A, और साथ में दो ब्रशेस हैं, जिन ब्रशेस के वोल्टेज ड्रॉप हमने VB consider किए हुए हैं। EB यहाँ पे बैक EMF और आर्मेचर का रेसिस्टेंस हमने यहीं पे RA से रिप्रेजेंट किया है। तो आइए इसके बेसिक मैथमेटिकल इक्वेशंस मॉडल को हम डेवलप करते हैं। सबसे पहले मुझे कैलकुलेट करना है ISH। ISH यहाँ पे रिप्रेजेंट करेगा शंट फील्ड करंट को। ISH क्या होगा? करंट इक्वल टू होता है वोल्टेज अपॉन रेसिस्टेंस। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे शंट फील्ड और आर्मेचर एक दूसरे के पैरेलल में है, और इसके पैरेलल में ही मैंने जो वोल्टेज अप्लाई किया है that is called V। तो पैरेलल में वोल्टेज सेम होता है, तो मैंने वोल्टेज में ले लिया V, और शंट फील्ड वाइंडिंग में जो रेसिस्टेंस है that is RSH। तो ISH की वैल्यू मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ V upon RSH। बच्चों ध्यान दीजिएगा, मशीन के DC machine के कंस्ट्रक्शन में हम फील्ड रेसिस्टेंस को आर्मेचर रेसिस्टेंस के कंपैरेटिवली हाई रखते हैं, और इसलिए हम फील्ड करंट की वैल्यू को कंट्रोल कर सकते हैं। फील्ड करंट की वैल्यू आर्मेचर करंट के कंपैरेटिवली लोअर होती है, क्योंकि फील्ड करंट का काम सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड बनाना है, जबकि आर्मेचर का करंट आप आर्मेचर करंट का वर्क आप ऑलरेडी पहले से जानते हैं। बच्चों दूसरा जो इक्वेशन मैं लिखूंगा वो लिखूंगा आर्मेचर फील्ड करंट के बीच का रिलेशन। तो यहाँ मैंने किरचॉफ्स का करंट लॉ अप्लाई किया नोड पे, और नोड पे मैंने जैसे ही किरचॉफ्स का करंट लॉ अप्लाई किया तो incoming current is equal to outgoing current. Incoming current है IL और दो आउटगोइंग करंट है, और दोनों करंट का सम होगा IA plus ISH। तो इस तरीके से मैं IA और ISH और IL के बीच का रिलेशन कैलकुलेट कर सकता हूँ। इसको मैंने इक्वेशन नंबर 1, इक्वेशन नंबर 2 मेंशन कर दिया।
अब आइए मैं बैक ईएमएफ और टर्मिनल सप्लाई वोल्टेज के बीच का रिलेशन डेवलप कर रहा हूँ। ये DC motor है तो DC motor के केस में हमेशा back EMF less than terminal voltage होगा, इसीलिए जब मैं बैक ईएमएफ को टर्मिनल वोल्टेज के बराबर कर रहा हूँ तो टर्मिनल वोल्टेज में से ड्रॉप को माइनस करूंगा और पहला जो ड्रॉप आएगा that will be IARA means armature resistance का ड्रॉप। साथ में बच्चों एक और ड्रॉप मुझे यहाँ पे मिलेगा, that is called shunt field resistance drop. मैं आपसे पूछ रहा हूँ क्या मुझे इस इक्वेशन में शंट फील्ड रेसिस्टेंस के वोल्टेज ड्रॉप को डिस्कस करना चाहिए? तो नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर मैं यहाँ किरचॉफ्स का वोल्टेज लॉ लगाऊंगा तो इस लूप में V, EB और IARA के रिलेशन में कहीं भी शंट फील्ड रेसिस्टेंस का कोई एनालिसिस नहीं है, और ऐसे भी शंट फील्ड रेसिस्टेंस की वैल्यू फिक्स होगी और उसमें वो शंट में है, पैरेलल में है, इसलिए किरचॉफ्स वोल्टेज में हम वहाँ कोई कंसिडरेशन नहीं ले रहे हैं। लेकिन यहाँ आर्मेचर में जो ब्रशेस है उसके ड्रॉप्स को हम कंसिडर करेंगे, that is equal to 2 into VB। यहाँ VB क्या है बच्चों? वोल्टेज ड्रॉप, यानी ब्रश वोल्टेज ड्रॉप मैं मेंशन कर सकता हूँ, brush voltage drop per brush means एक ब्रश का जो वोल्टेज ड्रॉप है वो VB है, दो ब्रश है तो मैंने ट्वाइस ऑफ VB यहाँ पे मेंशन कर दिया, यूनिट हो गया इसकी वोल्ट। इस इक्वेशन को आप चाहें तो रीअरेंज भी कर सकते हैं, V equal to EB के प्लस में हो जाएगा IARA और प्लस में ही हो जाएगा ट्वाइस ऑफ VB। बच्चों ये DC shunt motor का इक्विवेलेंट सर्किट और मैथमेटिकल इक्वेशन है। शंट फील्ड का इक्वेशन आप कोरिलेट करेंगे तो परमानेंट मैग्नेट और सेपरेटली एक्साइटेड DC motor की तरह ही होता है। That's all about this video. Thank you so much.